Hello friends, welcome to another video tutorial from Kamal Dhariyal. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे जिसका नाम है triple sugar iron test और शॉर्ट में इसको TSI भी बोला जाता है। दोस्तों, ये एक microbiological test है, यानी कि microbiology की लैब में bacterial identification के लिए, यानी कि किसी भी इन्फेक्शन के जब हम बैक्टीरियल एजेंट को आइडेंटिफाई करते हैं तो उसमें हम बहुत तरह के biochemical टेस्ट्स को परफॉर्म करते हैं, जिनमें से जैसे कि प्रीवियसली भी हमने लेक्चर वीडियो बनाई हुई हैं, साइट्रेट यूटिलाइजेशन टेस्ट है, ऑक्सीडेज टेस्ट है, यूरिएज टेस्ट है, इस तरह के जो biochemical टेस्ट हैं जिनके थ्रू हम bacteria को आइडेंटिफाई करते हैं, उन्हीं में से एक और टेस्ट होता है जिसका नाम है triple sugar iron test या इसको TSI test भी बोला जाता है। तो दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लू हमें देता है जब हम मैनुअली किसी भी bacteria को आइडेंटिफाई करते हैं। बेसिकली ये जो टेस्ट है, इस टेस्ट को gram negative bacteria को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। तो आइए दोस्तों, इस पे हम आगे डिस्कस करते हैं। दोस्तों, जैसा कि पहले ही मैंने आपको बताया कि triple sugar iron test यानी कि TSI test एक microbiological टेस्ट है जिसे परफॉर्म किया जाता है, यानी कि आप नाम से क्लियर है, देखिए triple sugar, triple sugar iron, इसके कंपोजिशन से इसका नाम आया हुआ है। इसमें तीन शुगर्स के फर्मेंटेशन को हम देखते हैं, यानी कि इस टेस्ट के थ्रू हम उन bacteria को डिटेक्ट कर सकते हैं जो तीन, ये तीनों शुगर जो भी इसमें हम अभी इंक्लूड करेंगे, ग्लूकोज, सुक्रोज और लैक्टोज, ये तीन शुगर्स इसमें यूज की जाती हैं। तो ऐसे bacteria को आइडेंटिफाई करने के लिए इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है जो या तो इन तीनों में से किसी एक को फर्मेंट करे, या फिर दो को फर्मेंट करे तीन में से, या फिर तीनों को फर्मेंट करे। ठीक है, तो बहुत से bacteria ऐसे होते हैं जो केवल एक को फर्मेंट करते हैं, यानी सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज को फर्मेंट करते हैं, और बहुत से ऐसे होते हैं जो ग्लूकोज के साथ सुक्रोज को भी फर्मेंट करते हैं, या ग्लूकोज के साथ लैक्टोज को फर्मेंट करते हैं, या फिर तीनों को फर्मेंट करते हैं। तो इसी के बेस पे बहुत टाइप की कैटेगरी आ जाती है gram negative bacteria की शुगर फर्मेंटेशन के बेस पर। तो इसी के बेस पर हम बहुत तरह के bacteria को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कुछ ऐसे bacteria जो केवल ग्लूकोज को फर्मेंट करते हैं, कुछ ऐसे जो ग्लूकोज के साथ किसी और शुगर को भी फर्मेंट करते हैं, लैक्टोज या सुक्रोज को, या फिर तीनों को फर्मेंट करते हैं। और उसके साथ साथ दोस्तों, इस टेस्ट में हम हाइड्रोजन सल्फाइड का भी डिटेक्शन करते हैं, इसके प्रोडक्शन का भी हम डिटेक्शन करते हैं, क्योंकि बहुत से bacteria ऐसे होते हैं जो हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का प्रोडक्शन करते हैं। इसके साथ साथ इसमें हम एसिड सॉरी गैस फॉर्मेशन की भी बात करते हैं। ठीक है, TSI test is a very important test used widely for identification of gram negative bacteria. जैसा कि हमने पहले ही आपको बता दिया कि ये जो टेस्ट है ग्राम पॉजिटिव के लिए नहीं, gram negative bacteria को आइडेंटिफाई करने के लिए इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों इसके कंपोजिशन की कि कंपोजिशन किसका, क्योंकि TSI जो टेस्ट है ये एक TSI medium में परफॉर्म किया जाता है इस टेस्ट को। जैसे पहले भी हमने साइट्रेट यूटिलाइजेशन पढ़ा, टेस्ट पढ़ा या यूरिएज टेस्ट पढ़ा, तो उनके लिए भी एक कल्चर मीडियम बनाया जाता है। तो यहाँ पर भी जो TSI test है उसका TSI medium बनाया जाता है। तो इस मीडियम का कल्चर मीडिया यानी कि इसका कंपोजिशन क्या रहता है वो हम यहाँ पर देखेंगे। It is a composite solid agar medium prepared in test tubes having a butt and a slant. दोस्तों, जैसे ही हमने साइट्रेट यूटिलाइजेशन टेस्ट में भी पढ़ा था कि वहां पर जो टेस्ट के लिए जो प्रिपेयर किया जाता है मीडियम, वो एक स्लोप के फॉर्मेट में किया जाता है। उसमें उस स्लोप के दो, उस पूरे मीडियम के दो पार्ट होते हैं, एक ये स्लोप वाला पार्ट जिसको हम स्लैंट बोलते हैं, स्लैंट, और दूसरा ये बॉटम पार्ट जिसको बट बोला जाता है, बट। तो इसी तरह से इसका मीडियम भी बनाया जाता है। एक टेस्ट ट्यूब में स्लोप देते हुए इसका स्लांट और बट के फॉर्मेट में इसका मीडियम तैयार किया जाता है। अब मीडियम का कंपोजिशन क्या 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 रहता है दोस्तों, जैसा कि नाम से क्लियर है, triple sugar. तो इसमें तीन तरह की शुगर प्रेजेंट रहती हैं, एक तो ग्लूकोज, दूसरा सुक्रोज और तीसरा लैक्टोज। अब इनके अगर हम रेशियो की बात करें तो ये आपके प्रेजेंट रहते हैं one ratio ten ratio ten ratio में, यानी कि वन पॉइंट वन परसेंट इसमें ग्लूकोज रहता है और वन परसेंट इसमें सुक्रोज और अगेन वन परसेंट इसमें लैक्टोज प्रेजेंट रहता है। यानी कि ग्लूकोज का जो कंसंट्रेशन है इसमें कम होता है और बाकी सुक्रोज और लैक्टोज का बराबर इसमें पार्ट रहता है। इसके अलावा पेप्टोन भी इसमें प्रेजेंट रहता है, यानी कि प्रोटीन प्रेजेंट रहता है पेप्टोन, जिसके थ्रू अमोनिया हमें मिलेगी, यानी कि जब इसका डिग्रेडेशन होगा पेप्टोन का तो अमोनिया इससे बनेगी और वो अमोनिया मीडियम को अल्कलाइन बनाने में हेल्प करेगा। आगे हम इस पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा सोडियम थायोसल्फेट प्रेजेंट रहता है। सोडियम थायोसल्फेट दोस्तों यहाँ पे एच टू एस प्रोडक्शन का काम करेगा, आगे हम डिस्कस करेंगे। फेरिक सल्फेट, फेरिक सॉल्ट, इसके अलावा इसमें फेरिक सॉल्ट भी प्रेजेंट रहते हैं, क्योंकि नाम से क्लियर है टी एस आई, ये जो आई है ये आई स्टैंड्स फॉर आयरन। तो फेरिक सॉल्ट हमें क्या देगा, यानी कि ये आयरन है और इससे हम पता लगाएंगे एच टू एस इंडिकेटर का ये काम करेगा कि इसके थ्रू हमें पता चलेगा कि हाँ एच टू एस गैस का प्रोडक्शन हुआ, क्योंकि एच टू एस एक कलरलेस गैस है, हाइड्रोजन सल्फाइड जो है वो कलरलेस गैस है, उसको एक कलर प्रोवाइड करके हम आइडेंटिफाई करते हैं, जो जिसमें हेल्प करते हैं फेरिक सॉल्ट्स उसमें हेल्प करते हैं। आगे इसके अलावा एक इंडिकेटर भी इसमें प्रेजेंट रहता है जो कि पीएच इंडिकेटर का काम करेगा। पीएच इंडिकेटर यानी कि ये बताएगा कि कौन सा मीडियम है, यानी कि मीडियम एसिडिक है या आ, या एल्कलाइन मीडियम है, तो वही दोनों डिफरेंट मीडियम में अपने कलर को चेंज करता है। फिनॉल रेड यहाँ पर इंडिकेटर का काम करेगा। इसके अलावा सोडियम क्लोराइड यहाँ पर प्रेजेंट रहता है, एक इलेक्ट्रोलाइट है जो कि ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने का काम करेगा। इसके अलावा अगर है, अगर को आप जानते हैं ये एक सॉलिडिफाइंग एजेंट का काम करता है। चलिए आइए अब देखते हैं कि इस टेस्ट को परफॉर्म कैसे किया जाएगा लैब में, TSI test को कैसे परफॉर्म किया जाएगा। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि इसके मीडियम को हमने स्लैंट और बट के फॉर्मेट में बनाया हुआ है, तो यहाँ पर दो तरह की कल्चर मेथड्स को यूज करके हम अपना जो हमारा सैंपल है, यानी कि जो बैक्टीरियल प्योर कल्चर जो है, उस बैक्टीरियल प्योर कल्चर को हम इसमें इनोकुलेट करेंगे। यहाँ पे दो कल्चर मेथड यूज की जाएंगी। एक तो हम स्टेप कल्चर करेंगे, शुरुआत में हम स्टेप कल्चर करेंगे, यानी कि जो बट वाला पोर्शन है इस पे हम एक स्ट्रेट वायर की हेल्प से इसको परफॉर्म किया जाएगा। ये जो वायर होती है दो तरह की होती है, एक तो लूप वाली होती है जिसकी हेल्प से हम नॉर्मल ऑर्डिनरी कल्चर करते हैं, ठीक है। दूसरी वायर होती है स्ट्रेट वायर, ठीक है। तो ये स्ट्रेट वायर की हेल्प से हम परफॉर्म करेंगे इस टेस्ट को। इनिशियली हम क्या करेंगे, medium is inoculated with a pure bacterial culture by a straight wire pierced deep in the bud. सबसे पहले बट को हम पियर्स करेंगे, यानी कि जो बैक्टीरियल कल्चर हमने इस स्ट्रेट वायर पर लिया हुआ है बैक्टीरियल सस्पेंशन, उसको हम नीचे बट पर हम उसको क्या करेंगे, इनोकुलेट करेंगे। उसके बाद फिर स्टेप कल्चर के थ्रू ऊपर लेते हुए, उसके बाद फिर स्ट्रोक कल्चर करते हुए स्लैंट वाली एरिया पर इस तरह से जिगजैग मोशन पर स्ट्रोक कल्चर किया जाएगा। उसके बाद ट्यूब को बंद करके इसको इंक्यूबेट किया जाएगा 37 डिग्री सेल्सियस पर फॉर 18 टू 24 आवर्स।
और फिर 18 से 24 घंटे के बाद हम अपने रिजल्ट को इंटरप्रीट करेंगे कि जो भी रिजल्ट हमारा आएगा। अब इंटरप्रिटेशन कैसे करेंगे दोस्तों? जैसा कि आपको पता है कि जो TSI test है ये bacteria की तीन प्रॉपर्टीज को आइडेंटिफाई करता है। पहली प्रॉपर्टी क्या? Fermentation of sugar to produce acids. ऐसे bacteria जो शुगर्स का फर्मेंटेशन करते हैं और एसिड का प्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब शुगर का फर्मेंटेशन होगा उसके बाद फाइनली क्या बनता है, एसिड का, पायरुविक एसिड का प्रोडक्शन होता है। इसके अलावा दूसरी प्रॉपर्टी गैस प्रोडक्शन, क्योंकि बहुत से bacteria शुगर प्रोडक्शन के साथ साथ गैस की भी प्रोडक्शन करते हैं। इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी जिसमें हाइड्रोजन सल्फाइड प्रोडक्शन का हम इसमें डिटेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से bacteria हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का प्रोडक्शन करते हैं। ये तो ये तीन तरह की बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज को इस टेस्ट के थ्रू हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दोस्तों जो अनइनोकुलेटेड TSI मीडियम होता है उसका original colour orange red colour का ये रहता है and it changes to yellow colour on acid production. जब भी कोई bacteria एसिड का प्रोडक्शन करेगा, यानी कि जब शुगर का फर्मेंटेशन होगा, तो ये ऑरेंज रेड जो ओरिजिनल कलर है इस मीडियम का वो येलो कलर में कन्वर्ट हो जाता है। Based on fermentation of sugar present in TSI, the organisms are categorized into three groups. तो शुगर फर्मेंटेशन के बेस पे TSI में bacteria को तीन कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहली कैटेगरी है नॉन फर्मेंटर्स, यानी कि ऐसे bacteria जो किसी भी शुगर को, इन तीनों में से ग्लूकोज, सुक्रोज और लैक्टोज में से किसी भी शुगर को फर्मेंट नहीं करते हैं, ठीक है। Do not ferment any sugar, hence an alkaline slant and alkaline butt is observed. देखिए दोस्तों, जब कोई bacteria, जब हमने उस मीडियम पे इनोकुलेट किया हुआ है और अगर वो किसी भी शुगर को फर्मेंट नहीं कर रहा है तो मीडियम का कलर कैसा रहेगा? 18 से 24 घंटे के बाद जब हम उसको ऑब्जर्व करेंगे तो मीडियम का जो कलर है वो कलर कैसा हो जाता है दोस्तों, वो रेड कलर में कन्वर्ट हो जाता है, इस तरह से डीप रेड में कन्वर्ट हो जाता है। यानी जो इसका ओरिजिनल कलर था ऑरेंज रेड, वो ऑरेंज रेड आपका कन्वर्ट हो जाता है किसमें, डीप रेड में कन्वर्ट हो जाता है। और ये किस चीज का इंडिकेशन है कि भाई किसी भी शुगर को फर्मेंट नहीं किया है bacteria ने। तो यहां पर क्या, क्या हम बोलेंगे कि स्लाइंट भी आपका एल्कलाइन रहा और एल्कलाइन को यहां पे के से डिनोट किया जा रहा है, और बट वाला एरिया भी क्या रहा, वो भी एल्कलाइन रहा, ठीक है। यानी कि कोई एसिड का प्रोडक्शन नहीं हुआ, फर्मेंटेशन ही नहीं हुआ तो एसिड का प्रोडक्शन नहीं हुआ, एसिड का प्रोडक्शन नहीं हुआ तो कलर जो है वो रेड कलर रहा, यानी मीडियम जो है वो एल्कलाइन ही रहा। एल्कलाइन मीडियम के लिए हम के को इंडिकेट, के से इंडिकेट कर रहे हैं, तो के स्लैंट भी के रहेगा और बट भी के रहेगा, तो इसलिए यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है के ऑब्लिक के से। तो इस तरह से के ऑब्लिक के से हम इसको रिप्रेजेंट कर देंगे आ, इस, इस तरह की कैटेगरी को जो नॉन फर्मेंटर्स होते हैं। अब बात करते हैं दूसरी कैटेगरी की, जिसमें इस तरह के bacteria आते हैं जो केवल और केवल ग्लूकोज को फर्मेंट करते हैं, केवल ग्लूकोज को फर्मेंट करने वाले, they ferment only glucose and produce little acid. तो ऐसे bacteria जो केवल ग्लूकोज को फर्मेंट करते हैं, ग्लूकोज आपने देखा है यहाँ पे 0.1% पर है, सबसे कम जो तीनों शुगर में से सबसे कम कंसंट्रेशन किसकी है, वो ग्लूकोज की है। तो ग्लूकोज को केवल और केवल ग्लूकोज को फर्मेंट करने वाले जो bacteria हैं वो बहुत लिटिल एसिड का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है, लिटिल एसिड का यहाँ पर प्रोडक्शन होगा। और वो एसिड कब तक रहेगा, इनिशियल जो आपके 8 आवर्स हैं वहां तक उसका असर रहेगा, और उस पीरियड तक यानी कि 8 घंटे तक उस पूरे मीडियम का कलर क्या रहेगा, येलो हो जाएगा, यानी कि पूरा मीडियम आपका एसिडिक बन जाएगा, the whole medium turns acidic, यानी कि येलो कलर होगा।
Later on the organism begins oxidative decarboxylation of peptones to produce ammonia which makes it alkaline. जैसे कि पहले हमने आपको बताया कंपोजिशन के टाइप पे, टाइम पे जब हमने पेप्टॉन का फंक्शन आपको बताया था कि दोस्तों देखो क्या होगा, शुरुआत में आठ घंटे तक उस एसिड का असर रहेगा जो कि ग्लूकोज के फर्मेंटेशन से बना हुआ है, तो मीडिया का पूरा होल मीडिया का कलर कैसा हो जाता है, उसमें येलो हो जाता है। लेकिन आठ घंटे के बाद फिर क्या होगा, जो पेप्टॉन उसमें प्रेजेंट है स्लांट वाले पोर्शन पर, जो पेप्टॉन प्रेजेंट है स्लांट वाले पोर्शन पर, क्योंकि स्लांट पूरा हवा में है, ठीक है, वहां ज्यादा ऑक्सीजन आपकी आएगी, तो वहां पर ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा उस पेप्टॉन का, डिग्रेडेशन हो जाएगा पेप्टॉन का, वो प्रोटीन है, और वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएगा। और यही अमोनिया इस मीडियम को क्या बना देगी, एल्कलाइन बना देगी। एल्कलाइन बना देगी तो फिनॉल रेड जो इंडिकेटर है वो इंडिकेट कर देगा कलर को, और कलर कैसा हो जाएगा, रेड कलर हो जाएगा। मीडियम का कलर कैसा हो जाएगा, रेड हो जाएगा। कौन से टाइप, कौन सी जगह पर, स्लांट वाले पोर्शन पर, बट वाला पोर्शन एसिडिक ही रहेगा, लेकिन स्लांट पोर्शन कैसा हो जाएगा, वो एल्कलाइन हो जाएगा, यानी के हो जाएगा। This is indicated by change in the colour of the medium from orange red to deep red. Got it? तो क्या होगा दोस्तों कि जो स्लांट वाला पोर्शन है वो अल्कलाइन हो जाएगा और जो बट वाला पोर्शन है वो एसिडिक ही रहेगा। तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, के ऑब्लिक ए से इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा। कब, अठारह से चौबीस घंटे के बाद जब आप देखेंगे, उस टेस्ट ट्यूब को आप जब ऑब्जर्व करेंगे उस ट्यूब को, तो आपको उसमें दिखेगा कि जो स्लांट वाला पोर्शन है वो अल्कलाइन ही रहा है, यानी कि उसका कलर आपको रेड दिखेगा, लेकिन जो बट वाला पोर्शन है वो आपको येलो दिखेगा। तो उसको हम कैसे इंटरप्रीट करेंगे, के ऑब्लिक ए से हम उसको इंटरप्रीट करेंगे। इधर आप देख सकते हैं कि जो पहला पिक्चर है वो इंडिकेट कर रहा है कि ए बाई ए को वो इंडिकेट कर रहा है, ए ऑब्लिक ए को इंडिकेट कर रहा है, यानी कि ये जो रिजल्ट आप देख रहे हैं, ये जो इंटरप्रिटेशन आप देख रहे हैं, ये आठ घंटे का इंटरप्रिटेशन है, ठीक है। आठ घंटे तक ये, ये स्थिति रहेगी कि पूरा मीडियम का कलर क्या हो जाएगा, येलो हो जाएगा, ठीक है, गॉट इट, स्लांट भी और बट भी। लेकिन आठ घंटे के बाद जब पेप्टोन का डिग्रेडेशन होना स्टार्ट होगा, पेप्टोन का ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन होना स्टार्ट होगा, तो स्लांट वाला पोर्शन रेड हो जाएगा, ठीक है, अगेन रेड हो जाएगा, क्योंकि वहां पर क्या हो रहा है, पेप्टॉन्स आपके अमोनिया में कन्वर्ट हो जा रहे हैं और अमोनिया उस मीडियम को अल्कलाइन बना देगा, ठीक है। और जो बट वाला पोर्शन है वो आपका येलो ही रहेगा, वो आपका येलो ही रहेगा। तो अट्ठारह से चौबीस घंटे पर जब आप उस ट्यूब को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो रिजल्ट क्या आएगा, के ऑब्लिक ए, गॉट इट। अब बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की। थर्ड कैटेगरी में दोस्तों ऐसे bacteria आ जाते हैं जो ग्लूकोज के साथ साथ, ग्लूकोज को तो फर्मेंट करेंगे ही करेंगे, ग्लूकोज के साथ या लैक्टोज को या सुक्रोज को या दोनों ही, लैक्टोज और सुक्रोज दोनों को ही फर्मेंट करते हैं, तो ऐसी कैटेगरी आ जाती है। They ferment glucose and also ferment lactose and और सुक्रोज, या तो, या तो दो, यानी ग्लूकोज के साथ एक, एक और, या लैक्टोज या सुक्रोज, या फिर दोनों ही ग्लूकोज के साथ साथ लैक्टोज और सुक्रोज दोनों ही, to produce large amount of acid. अब देखिए वहां पर तो क्या था कि जब ग्लूकोज फर्मेंटेशन की बात की केवल हमने, तो ग्लूकोज का कंसंट्रेशन कम था, पॉइंट वन परसेंट ग्लूकोज था, तो वहां पर जो एसिड का प्रोडक्शन होता है वो बहुत कम एसिड का प्रोडक्शन होता है, लिटिल अमाउंट एसिड वहां पर बनेगा। लेकिन यहां पर जब आपकी तीनों शुगर फर्मेंट होंगी या दो शुगर फर्मेंट होंगी तो वहां पर लार्ज अमाउंट में एसिड का प्रोडक्शन होता है, so that the medium turns acidic at eight hours, ठीक है, एट आवर्स में पूरा मीडियम आपका एसिडिक बन जाएगा, यानी कि ए ऑब्लिक ए हो जाएगा। बट भी एसिडिक और स्लांट भी एसिडिक हो जाएगा। लेकिन आपको पता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एसिड बना हुआ है, बहुत ज़्यादा एसिड का प्रोडक्शन हुआ है। आ, किसके कंपैरिजन में, पहली वाली कैटेगरी के कंपैरिजन में यहाँ पर ज़्यादा एसिड का फॉर्मेशन हुआ है। तो वो जो एसिड है वो आपका मेंटेन रहता है अगले 18 से 24 घंटे तक भी, वही पीएच, वही एसिडिक पीएच मेंटेन रहती है। The medium maintains acidic pH both in butt and slant, slant and butt at 18 to 24 hours and gives an acidic yellow slant oblique acidic yellow butt, यानी कि ए ऑब्लिक ए यहाँ पर रिजल्ट आपको ये हम देख सकते हैं। तो ये जो इंटरप्रिटेशन है ये आपकी उसी कैटेगरी में आया कि यहाँ पर तीनों तरह की शुगर आपकी फर्मेंट हो रही है या ग्लूकोज के साथ एक और शुगर फर्मेंट हो रही है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है तो वहाँ पर स्लांट वाले पोर्शन पर कोई असर नहीं पड़ा, स्लांट भी आपका एसिडिक होगा और बट भी एसिडिक रहता है। अब आगे बात करते हैं कुछ ऐसी कैटेगरी, कुछ ऐसे bacteria जो एसिड का प्रोडक्शन करते हैं। Some bacteria have the ability to produce gas by sugar fermentation which is denoted by breaks cracks in the medium और the medium is lifted up. यहाँ पर कुछ bacteria ऐसे भी होते हैं दोस्तों, इसी टेस्ट के थ्रू हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जो फर्मेंटेशन के साथ साथ वो गैस का भी प्रोडक्शन करता है। तो गैस का जो प्रोडक्शन है उसको हम कैसे इंटरप्रीट करेंगे, उसमें क्या होगा, या तो इस मीडियम में कुछ बीच बीच में क्रैक्स पड़ जाएंगे, या फिर कुछ ब्रैकेज आ जाएंगे, कुछ बबल टाइप के आपको दिखेंगे, या फिर क्या होता है कि मीडियम बॉटम से थोड़ा ऊपर की तरफ को लिफ्ट कर जाता है। जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं कि बॉटम से क्या हो गया है, मीडियम थोड़ा ऊपर को लिफ्ट कर गया है। ये जो एरिया है ये गैस प्रोडक्शन को इंडिकेट कर रहा है। ये जो ब्लैंक एरिया आप देख रहे हैं यहाँ पर गैस बनी हुई है। तो इस तरह से कुछ bacteria ऐसे भी होते हैं जो गैस का प्रोडक्शन करते हैं। नाउ नेक्स्ट कैटेगरी पे मूव करते हैं, ability to produce hydrogen sulphide. कुछ ऐसे bacteria हैं जो हाइड्रोजन सल्फाइड का भी प्रोडक्शन करते हैं। अब वो bacteria को अगर हम देखें दोस्तों तो आ, कैसे हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रोडक्शन होता है। देखिए, जब शुरुआत में हमने आपको बताया था कि मीडियम के कंपोजिशन में सोडियम थायोसल्फेट प्रेजेंट होता है, ठीक है। Sodium thiosulphate in the medium is reduced by some bacteria. तो कुछ bacteria क्या करते हैं, इस सोडियम थायोसल्फेट का रिडक्शन कर देते हैं। इसके रिडक्शन से क्या बनता है, एच टू एस का प्रोडक्शन होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रोडक्शन होता है। अगेन ये हाइड्रोजन प्रोडक्शन, हाइड्रोजन सल्फाइड जो बनी हुई है वो रिएक्ट करती है फेरिक आयन से, क्योंकि वहां पर फेरिक सॉल्ट्स भी प्रेजेंट है, ठीक है। कंपोजिशन में, मीडिया के कंपोजिशन में फेरिक सॉल्ट्स भी प्रेजेंट है। तो फेरिक आयन से ये हाइड्रोजन सल्फाइड की जो गैस बनी हुई है वो रिएक्ट करती है to produce ferrous sulphide, ferrous sulphide के प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। और उसी फेरस सल्फाइड का जो कलर है वो कैसा होता है, वो ब्लैक कलर होता है, ब्लैक इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेशन बन जाता है फेरस सल्फाइड का। यहाँ पे आप रिएक्शन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो मीडियम कैसा हो जाएगा दोस्तों, मीडियम बन जाता है पूरी तरह से ब्लैक। नीचे जो बॉटम वाला पोर्शन है यानी कि बट वाला पोर्शन है, स्लांट पर तो उतना ज्यादा असर नहीं होता, लेकिन बट वाला जो पोर्शन है वो बट वाली एरिया ब्लैकिश हो जाती है, ब्लैकनिंग हो जाती है यहाँ पे कंप्लीटली, ठीक है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि ये कुछ, ये जो bacteria है जो इसमें इनोकुलेट किया गया है वो हाइड्रोजन सल्फाइड का भी प्रोडक्शन कर रहे हैं।
तो दोस्तों इस स्लाइड में आ, कुछ ऐसे बैक्टीरियल एग्जांपल्स रखे गए हैं जो TSI पर डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शंस को शो करते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो एग्जांपल है आ, हम देखते हैं यहाँ पे कि जो ए ऑब्लिक ए जिनका इंटरप्रिटेशन आता है विथ गैस प्रोडक्शन और नो H2S production. तो ए ऑब्लिक ए के जो एग्जाम्पल हैं विथ गैस प्रोडक्शन और नो H2S production, ठीक है, यानी कि ए बाई ए आपको पता है कि A by A, A oblique A में क्या होता है कि या तो दो शुगर फर्मेंट होती है या मोर देन टू शुगर, यानी तीनों शुगर फर्मेंट करने वाले जो bacteria होते हैं। तो इसके एग्जांपल में आपके आ जाते हैं ई कोलाई और दूसरा क्लेबसिएला न्यूमोनियाई आ जाता है, ठीक है। तो ये जो bacteria है ई कोलाई और क्लेबसिएला न्यूमोनी, TSI पर ये क्या करते हैं, ए बाई ए रिजल्ट देते हैं, यानी कि स्लांट भी एसिडिक हो जाता है और बड भी एसिडिक हो जाता है, लेकिन गैस का प्रोडक्शन नहीं होता, या सॉरी गैस का प्रोडक्शन होता है लेकिन H2S का प्रोडक्शन नहीं होता, ठीक है। दूसरा देखें alkaline slant and acidic bud, ठीक है, यानी कि के ऑब्लिक ए। तो K oblique A with no gas no hydrogen sulphide production, इसका जो एग्जांपल है सीगेला। तो सीगेला जो है वो A oblique K oblique A interpretation इसका आता है with no gas production and no H two S production. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो आ, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, तो ये वाला जो है, ये वाला जो पिक्चर है वो इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, सी जो डायग्राम है वो इसको इंडिकेट कर रहा है। नेक्स्ट कैटेगरी है K oblique A no gas H two S produced, यानी कि के बाई ए इंटरप्रिटेशन है, अल्कलाइन स्लांट और एसिडिक बट, लेकिन गैस का प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन H2S का प्रोडक्शन हो रहा है। तो इसमें हम देख सकते हैं इस डी वाले आ, पिक्चर को आप देख सकते हैं। तो इसके एग्जांपल में आ जाते हैं साल्मोनेला टाइफी। इसका क्लासिकल एग्जांपल है K oblique A with no gas and H two S production, इसका एग्जांपल है साल्मोनेला टाइफी। नेक्स्ट कैटेगरी है K oblique A no gas production and production of H two S. तो इसका बेस्ट एग्जांपल है, देखिए दोस्तों जो ये इससे ऊपर वाली जो कैटेगरी हमने पढ़ी थी यानी कि साल्मोनेला टाइफी जो है, इसमें H2S का प्रोडक्शन तो होता है लेकिन बहुत स्मॉल अमाउंट में, आप देख सकते हैं बहुत स्मॉल H2S बना हुआ है। लेकिन जो दूसरा हम अभी एग्जांपल पढ़ रहे हैं प्रोटियस वल्गेरिस का, इसमें क्या होता है के बाई ए तो आएगा, K oblique A no gas production, लेकिन जो H2S का प्रोडक्शन होगा वो अबंडेंटली होता है, बहुत ज़्यादा H2S का प्रोडक्शन इसमें होता है। तो यहाँ पे जो ई वाला डायग्राम है आप उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी है A K oblique A with gas production and H two S production abundantly. तो इसमें क्या होगा कि पूरा ही जो मीडियम है वो ब्लैकिश हो जाएगा। इसका क्लासिकल एग्जांपल है साल्मोनेला पैराटाइफी बी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे K oblique A gas produced, यहां पर गैस का प्रोडक्शन भी हो रहा है लेकिन H2S का प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, तो इसका एग्जांपल है साल्मोनेला पैराटाइफी ए। नेक्स्ट पढ़ेंगे के ऑब्लिक के यानी कि नो शुगर फर्मेंटेशन वाला ग्रुप, जो शुगर का फर्मेंटेशन नहीं कर रहे हैं, with no gas production and no H two S production. तो इसमें जो बेस्ट एग्जांपल है इसके स्यूडोमोनास और दूसरा एसिनेटोबैक्टर। तो दोस्तों I hope कि आपके समझ में ये वीडियो लेक्चर कंप्लीटली आया होगा। अगर आपके समझ में वीडियो आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक करिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। Okay, thank you very much.